नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपनी यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों बात करने वाले हैं इंडिया मार्ट के बारे में। दोस्तों वीडियो शुरू करने से पहले मैं आपको जो है एक छोटी सी जनरल नॉलेज के तौर पर जो है एक बात बता देना चाहता हूँ। क्या है कि खबरें तो बाज़ार के अंदर चलती रहती हैं, काफ़ी सारी खबरें आप जैसे टाइम टू टाइम देखते रहते हैं, तो आपको मोमेंटम भी उसके हिसाब से देखने को मिलता रहता है। आज हमने मॉर्निंग में जो है वीडियो डाली थी दो। सबसे पहली तो हमने जो है मॉर्निंग में हम अपडेट कर देते हैं, लगभग आठ बजे के आसपास आपको एक अपडेट मिलती है। उसके बाद में जो दूसरी वीडियो हमारी आई थी और उसमें टाटा कंज्यूमर और ट्रेंट दो शेयर थे, जिनके अंदर एक हलचल जो है हमने आपको बताया था कि बड़ा मूव जो है उन स्टॉक्स के अंदर आपको देखने को मिल सकता है। आपने अगर उन शेयरों को जो है ऑब्जर्व किया होगा या फिर आपकी पहले से ही होल्डिंग होगी, क्योंकि क्या है कि इस चैनल का प्राइमरी उद्देश्य ही यह है कि लॉन्ग टर्म के अंदर आपको ज़्यादा से ज़्यादा जो है आपका पैसा बने। तो उनके अंदर अगर आपकी जो है पहले से ही होल्डिंग होगी तो अच्छा खासा मुनाफा जो है आपका हुआ होगा। तो इसी तरीके से दोस्तों हम चाहते हैं कि कोई भी अपडेट जो है आपसे मिस ना हो और आपको समय से पहले जो है उसकी जानकारी मिल जाए, ताकि आपका पैसा जो है अच्छा खासा बनता रहे। तो इसी तरीके से मैं आज इंडिया मार्ट के बारे में एक जो है बड़ी खबर निकल के आई है और उस बड़ी खबर का बड़ा इंपैक्ट आपको स्टॉक्स के अंदर देखने को मिलेगा। तो शुरू करते हैं अब इंडिया मार्ट के बारे में बेसिक कॉन्सेप्ट से समझने की कोशिश करते हैं कि लगभग 1500 पॉइंट के आसपास हमें इसके अंदर गिरावट देखने को मिली। तो आखिरकार 1500 पॉइंट कह सकते हैं या 1500 रुपये, तो 1500 रुपये के आसपास गिरावट देखने को मिली। तो आखिरकार इस गिरावट के पीछे क्या कारण थे, क्यों ये 1500 रुपये गिरा और वापस से क्या लग रहा है कि इसके अंदर हम लोगों को यहाँ से तेज़ी देखने को मिलेगी। तो देखिए दोस्तों, जिस तरीके से अब तक हमें इस कंपनी के अंदर चाल देखने को मिली है, तो लगातार छः महीने हो गए हैं स्टॉक्स के अंदर हम लोगों को भयंकर गिरावट अब तक देखने को नहीं मिली है। जिस तरह की ये गिरावट हुई है अभी हाल फिलहाल में, लगभग बात कर, कर सकते हैं कि पाँच फरवरी से लेकर और अब तक का जो मोमेंटम देखा गया है, तो आज हो चुकी है लगभग सत्रह फरवरी। तो पाँच तारीख से सत्रह तारीख के बीच में ये स्टॉक्स के अंदर हम लोगों को जो मोमेंटम देखने को मिला है गिरावट वाला रहा है। तो कहने का मतलब ये है कि जितना टाइम पीरियड बीता है लगभग बारह दिन का, तो जो काफ़ी सारे निवेशक हैं इस समय यह सोच रहे हैं कि क्या स्टॉक्स के अंदर हम लोगों को अब तेज़ी के लेवल देखने को मिलेंगे या फिर और भी गिरावट का मोमेंटम हो सकता है। तो दोस्तों मैं बेसिक कॉन्सेप्ट के साथ में आपको समझाने की कोशिश करता हूँ। तो बाजार के तीन बड़े दिग्गज होते हैं, प्रमोटर्स, एफ I As और डी Is. अब देखिए बहुत बड़ा गेम जो है इनके अंदर जो है इतनी कैपेसिटी है, ये किसी भी स्टॉक्स को जो है उठापटक कर सकते हैं, क्योंकि प्रमोटर्स की अगर हिस्सेदारी की बात करेंगे तो आप देखेंगे कि किसी स्टॉक्स के अंदर पैंसठ परसेंट के आसपास हिस्सेदारी है, किसी में चालीस परसेंट के आसपास है। इसी तरीके से एफ I S की बात करते हैं तो एफ I S की किसी में बीस परसेंट के आसपास है, किसी में पच्चीस परसेंट के आसपास जो है हिस्सेदारी बनती हुई नजर आ रही है। इसी तरीके से अगर डी I S की बात करें तो डी I S के अंदर भी आपको इसी तरीके की हिस्सेदारी देखने को मिलती है। तो अगर कोई स्टॉक्स है उसके अंदर आप जो है देखते हैं कि भारी भारी हिस्सेदारी जो है इनकी आपको देखने को मिलती है, तो इनके अंदर आपको पूरी जो है क्षमता दिखाई दे-, देती है कि किसी भी स्टॉक को कितना भी गिरा सकते हैं और कितना भी बढ़ा सकते हैं, कोई ऐसी बड़ी बात नहीं है।
इसके अंदर जो फंसता है वो कौन फंसता है? वो फंसता है हमारा रिटेल निवेशक, यानी कि छोटा निवेशक जो है इसके अंदर फंस जाता है, क्योंकि उसे पता ही नहीं चल पाता है कि कौन कितना पैसा डाल रहा है और कौन कितना पैसा निकाल रहा है। तो फिलहाल में आपने देखा कि लगभग 1500 पॉइंट के आसपास इसके अंदर हम लोगों को गिरावट देखने को मिल चुकी है। और रिटेल निवेशकों की अगर मैं बात करूँ तो सिर्फ एक वजह से ही जीत सकते हैं, वो है वजह है सिर्फ लॉन्ग टर्म की। आपको सिर्फ लॉन्ग टर्म के बारे में सोचना है और कम कम क्वांटिटी ही आपको खरीदनी है। आपको सिर्फ ये सोचना है कि स्टॉक मार्केट के अंदर हम आए हैं और हमको सिर्फ इसके अंदर जब भी गिरावट होगी, अच्छी खासी जब गिरावट होगी, तब हम इसके अंदर जो है खरीदारी करते जाएंगे, तब जाकर हमारे लॉन्ग टर्म में अच्छा खासा पैसा बनेगा। तो अब मोमेंटम हमने देख लिया है और गिरावट वाला मोमेंटम रहा है 9,950 से लेकर लगभग कह सकते हैं कि 8,300 के आसपास तक ये स्टॉक्स आपको जाता हुआ दिखाई दिया। तो अब एक बड़ी खबर निकल के आई है, उस बड़ी खबर का बड़ा इंपैक्ट हमें स्टॉक्स के अंदर देखने को मिल सकता है। सबसे बड़ी बात तो ये है कि देखिए डिलीवरी सिचुएशंस किस तरीके की दिखाई दे रही है, लगभग सैंतीस परसेंट की डिलीवरी उठाई गई है। तो गेम तो आज ही पलट गया है। कहने का मतलब ये है कि जिस तरीके से नीचे के लेवल से भी हमें स्टॉक्स के अंदर तेजी देखने को मिली है, तो कुछ ना कुछ तो हलचल हुई है जिसकी वजह से हमें मोमेंटम देखने को मिलेगा कल। तो कल मार्केट में इस स्टॉक्स के अंदर बड़ा एक्शन जो है आपको देखने को मिलने वाला है। चलिए इसको बात करते हैं उस बड़ी खबर के बारे में। तो इंडिया मार्ट का ये नोट है और 17 फरवरी 2021 यानी कि आज ही का नोट है। और इस नोट में क्या कहा गया है मैं आपको दिखा देता हूँ। देखिए कंपनी ने कहा है कि आज इनकी बोर्ड मीटिंग हुई है और उस बोर्ड मीटिंग में फैसला लिया गया है। वो फैसला लिया गया है फंड रेज से रिलेटेड। तो कमेटी ने कहा है कि फंड रेज होगा। तो अब फंड रेज के बाद में हमें जो है फ्लोर प्राइस दिया गया है, क्यूआईपी के जरिए जो है ये फंड रेज होने वाला है। तो इसमें क्या है कि फ्लोर प्राइस कितना होने वाला है मैं आपको दिखा देता हूँ। तो नौ हज़ार पैंसठ रुपये जो है इन्होंने यहाँ पे फ्लोर प्राइस जो है पर इक्विटी शेयर जो है तय किया है फ्लोर प्राइस। तो अब जो है ये बड़ी खबर निकल के आई है और अब हमें स्टॉक्स के अंदर उसी तरीके का मोमेंटम देखने को मिलने वाला है। तो कल के लिए आपके लिए गुड न्यूज़, और जिस तरीके से हमें स्टॉक्स के अंदर ये बड़ी खबर निकल के आई तो बड़ा इंपैक्ट आपको देखने को मिलेगा। बट फिर भी मैं आपको जो है एक अच्छी खबर के बाद में मैं आपको फिर भी कहना चाहता हूँ, हमेशा आपको स्टॉक्स के अंदर लॉन्ग टर्म के बारे में सोचना है। शॉर्ट टर्म में आपको न्यूज़ की वजह से अच्छा खासा मुनाफा तो हो सकता है, बट कहीं ना कहीं हम लोगों को उल्टे सीधे चार्ट पैटर्न अगर देखने को मिले ना तो भारी नुकसान भी हम लोगों को हो सकता है। तो अब हमें सिर्फ सोचना है लॉन्ग टर्म के बारे में। तो अगर फंडामेंटल्स देखने की कोशिश करेंगे किस तरीके के फंडामेंटल्स रहे हैं, अभी हाल फिलहाल में जो रिजल्ट आए हैं उसके अंदर हम लोगों को बम्पर तेजी देखने को मिली, लगभग एक सौ तिहत्तर करोड़ रुपए के आसपास सेल्स ग्रोथ देखने को मिल रही है, जो कि पिछले क्वार्टर में आपको देखने को मिल रही थी लगभग एक सौ तिरसठ करोड़ के आसपास। इसी तरीके से अगर बात करें टोटल इनकम की तो वो भी बढ़ती हुई नजर आ रही है, एक सौ इक्यासी करोड़ के मुकाबले हम लोगों को एक सौ अट्ठानवे करोड़ रुपए के आसपास पहुंचती हुई नजर आ रही है। अब अगर देखें तो नेट प्रॉफिट के अंदर भी हम लोगों को उछाल देखने को मिल रहा है, लगभग 70 करोड़ के मुकाबले 80 करोड़ पहुंच चुका है। लगातार जो है अच्छी खासी तेजी हमें क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पे देखने को मिल चुकी है। अगर देखें लॉन्ग टर्म के हिसाब से किस तरीके की कंपनी दिखाई देती, क्योंकि क्या है कि शॉर्ट टर्म में हो सकता है कि उल्टे सीधे चार्ट पैटर्न देखने को मिले, तो हमें तो लॉन्ग टर्म के बारे में सोचना है।
तो 2019 की बात करते हैं तो 507 करोड़ नेट सेल्स ग्रोथ हमें देखने को मिल रही थी। वहाँ से लेकर अगर मार्च 2020 की देखते हैं तो 638 करोड़ के आसपास पहुँच चुकी है। तो कहने का मतलब है कि एक साल में प्रोग्रेस देखने को मिली है। चलिए पीछे चलते हैं तो 2018 के अंदर 426 करोड़ देखने को मिल रही थी, उससे पहले देखें तो लगभग तीन सौ उनतीस करोड़ देखने को मिल रही थी। तो चार्ट पैटर्न देखिए आपको लगातार जो है इसके अंदर प्रोग्रेस ही देखने को मिल रही है। इसी तरीके से अगर बात करें टोटल इनकम की तो लगभग 707 करोड़, उससे पहले 548 करोड़, उससे पहले लगभग चार सौ उनतीस करोड़ के आसपास देखने को मिल रही थी, उससे पहले देखें तो लगभग 331 करोड़ के आसपास। तो इसके अंदर भी हम लोगों को मजबूती देखने को मिल रही है, पॉजिटिव जो है सेंटिमेंट्स कहा जा सकता है। अब अगर बात करें नेट प्रॉफिट की तो नेट प्रॉफिट के अंदर हम लोगों को किस तरह की चाल देखने को मिल रही है तो एक सौ उनचास करोड़ रुपए के आसपास निकल के आया है प्रेजेंट ईयर में। इससे पहले की बात करते हैं तो मात्र 20 करोड़ के आसपास देखने को मिल रहा था, उससे पहले लगभग चौवन करोड़ के आसपास था, उससे पहले तो ये माइनस में भी चला गया था। तो कह सकते हैं कि लॉन्ग टर्म में कंपनी की तरफ से हम लोगों को बेटर सिचुएशन इस समय दिखाई दे रही है। अब दोस्तों जानने की कोशिश करते हैं कि शेयर होल्डिंग पैटर्न्स किस तरीके के तो अगर कंपनी के शेयर होल्डिंग पैटर्न्स देखें तो जो पिछला क्वार्टर हुआ है और जो अब का क्वार्टर है, इसके अंदर हम लोगों को किस तरीके के बदलाव देखने को मिले हैं। तो प्रमोटर्स की बात करते हैं तो लगभग इक्यावन दशमलव नौ आठ परसेंट के आसपास होल्डिंग देखने को मिल रही है। इससे पहले देखें तो अगर पब्लिक की बात करें तो लगभग अठारह दशमलव दो परसेंट के आसपास देखने को मिल रही है। और अगर बात करें एफ I S की तो लगभग चौबीस परसेंट से ज़्यादा की होल्डिंग भी देखने को मिल रही है। डी I S की बात करते हैं तो मात्र पाँच परसेंट के आसपास होल्डिंग देखने को मिल रही है। चलिए ये तो बात हुई प्रेजेंट की होल्डिंग की। अब देखते हैं कि पिछले क्वार्टर ऑन क्वार्टर किस तरीके के चेंजेस हमें होल्डिंग के अंदर देखने को मिल रहे हैं। तो सबसे पहले बात करते हैं प्रमोटर्स की। तो प्रमोटर्स की होल्डिंग जो सितंबर 2020 का क्वार्टर था उसके अंदर हमें दिखाई दे रही थी लगभग इक्यावन दशमलव नौ नौ परसेंट के आसपास, और अगर अभी की बात करें तो लगभग इक्यावन दशमलव नौ आठ परसेंट के आसपास देखने को मिल रही है। तो कह सकते हैं कि लिटिल बिट हम लोगों को हल्का मल्का जो है इसके अंदर गिरावट देखने को मिली है, तो कोई ऐसी जो है घबराने वाली बात नहीं है। इसी तरीके से अगर बात करें एफ I S की तो विदेशी निवेशकों का रुझान रहा है, मजबूती देखने को मिली है। पिछले क्वार्टर में लगभग इक्कीस दशमलव छः सात परसेंट के आसपास जो है होल्डिंग देखने को मिल रही थी और वहाँ से लेकर लगभग चौबीस दशमलव छः एक परसेंट के आसपास ये डेटा आपको पहुँचता हुआ नजर आ रहा है। तो फिलहाल में क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पे देख सकते हैं कि लगातार ही रिकवरी का सिलसिला एफ I S की तरफ से हमें बनता हुआ नजर आ रहा है। अब अगर देखें जो घरेलू निवेशक हैं उनका रुझान किस तरीके का रहा है तो पिछले क्वार्टर में लगभग पाँच दशमलव सात तीन परसेंट के आसपास होल्डिंग देखने को मिल रही थी। उसके मुकाबले अगर अभी देखने की कोशिश करेंगे तो गिरावट देखने को मिली है, लगभग पाँच दशमलव जीरो चार परसेंट के आसपास देखने को मिल रही है। तो कह सकते हैं कि डी I S की तरफ से हमें क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पे गिरावट देखने को मिली है। इसी तरीके से अगर बात करें आम निवेशकों की तो लगभग दिसंबर 2020 में अठारह दशमलव दो परसेंट के आसपास देखने को मिल रही है। इससे पहले थी लगभग बीस दशमलव जीरो एक परसेंट के आसपास, इससे पहले थी लगभग अट्ठाईस दशमलव पाँच सात परसेंट के आसपास, इससे पहले थी लगभग बत्तीस परसेंट से ज़्यादा। तो कह सकते हैं कि F I S, D I S, promoters के द्वारा बड़ी हलचल हमें क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पे देखने को मिली है। दोस्तों एक और काम की बात आपके लिए, आपने देखा है कि जो आपका ब्रोकर है वो डिलीवरी के अंदर आप वसूल रहा है या नहीं वसूल रहा है, क्योंकि क्या है कि अगर डिलीवरी के अंदर हम काम करते हैं तो लॉन्ग टर्म के अंदर ज़्यादा पैसा बनने की संभावना रहती है। तो आपको कम से कम ऐसी कंपनियां चूज़ करनी चाहिए जो डिलीवरी में आपका जो है आपको किसी भी तरीके का ब्रोकरेज चार्ज ना देना पड़े। तो फिलहाल में दो कंपनियां बहुत ही बेहतरीन दिखाई दे रही हैं, ज़ीरोधा और UPSTOX.
तो आप इन दोनों के अंदर चाहें तो डीमेट अकाउंट ओपन करा सकते हैं। बट अगर जो है मैं UPSTOX यूज़ करता हूँ तो आप अगर UPSTOX के अंदर डीमेट अकाउंट ओपन कराना चाहते हैं तो करा सकते हैं। वैसे भी फ्री में डीमेट अकाउंट ओपन हो रहे हैं, कंपनी की तरफ से एक ऑफर चल रहा है। तो लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर दिया हुआ है, वहाँ से जाकर आप सीधे डीमेट अकाउंट ओपन करा सकते हैं। दोस्तों अगर ये जानकारी आपको अच्छी लगी हो तो वीडियो लाइक जरूर कीजिएगा, चैनल सब्सक्राइब करके रख लेना ताकि नई वीडियो के नोटिफिकेशन सीधे आपके मोबाइल पर मिल सकें। Thank you so much for watching.